नमस्ते मैं सचिन गोयल आज आपको बता रहा हूँ कॉर्ण के लिए सरल घरेल उपचार पंजों या पैरों की उंगलियों पर गोल, सक्त, मोटा और सफेद रंग का मृत्त वचा का गुच्छा ही कॉर्ण का लक्षन है जूतों की टाइट फिटिंग, हाई हील्स पहनना, बिना मोजों के ही जूते या सेंडिल्स पहनना आदी कॉर्ण के मुख्य कारण है निक्सी में पीस कर एक प्याज का रस निकाल लीजिए प्याज के इस रस को दिन में दो तीन बार कॉर्ण पर लगाना चाहिए ऐसा रोजाना करने से कॉर्ण ढीला होकर बाहर निकल आता है और ठीक हो जाता है नीबू का ताजा रस निकाल लीजिए इसमें रूई का एक टुकड़ा बिगो लीजिए और इसे कॉर्ण पर लगाकर पट्टी बान लीजिए इसे तीन-चार गंटे लगा रहने दीजिए और फिर पट्टी खोल दीजिए ऐसा रोजाना एक बार करने से कॉर्ण बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है एक चमच बेकिंग सोडा लीजिए इसमें आदा चमच नीबू का रस मिला लीजिए और आवशक्ता नुसार पानी मिलाकर पेस्ट बना लीजिए इसे रात को सोने के पहले कॉर्ण पर लगाकर रूई लगाकर पट्टी बान लीजिए और इस पट्टी को रात बर बंदी रहने दीजिए सुबह पट्टी खोल दीजिए और कॉर्ण को हलके गरम पानी से दो लीजिए इसके बाद पाम स्टोन यानी एडी रगडने के पत्थर से इसे धीरे धीरे रगड लीजिए ऐसा रोजाना करने से कॉर्ण जल्दी ही ठीक हो जाते हैं आपके सभी गरेली उपचार हमारी वेबसाइट जैकुर्दापिंटसिटी.com से हिंदी में प्रिंट भी कर सकते हैं ऐसे ही सरल प्राकृतिक गरेली उपचार जानने के लिए हमें आज ही सबस्ट्राइब कीजिए